नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस वीडियो में, जहां आप जानेंगे Raziya Sultana ka itihaas. Raziya Sultan 1236 ईस्वी से 1240 ईस्वी। Raziya Sultan भारत की प्रथम महिला शासक थी जिसका जन्म 1205 में हुआ था। उसने देश पर 1236 से 1240 तक शासन किया। वो एक साहसी सुल्तान थी और दिल्ली के सिंहासन पर नियंत्रण और हस्तक्षेप करने वाली पहली मुस्लिम महिला थी। उसने दिल्ली का शासन अपने पिता से उत्तराधिकार में प्राप्त किया था और 1236 में दिल्ली की सल्तनत बनी। Raziya Sultan 1236 से 1240 भारत की प्रथम महिला शासक शम्स-उद्दीन इल्तुमिश की पुत्री। Raziya Sultan बहुत ही बुद्धिमान, एक श्रेष्ठ प्रशासक और अपने पिता की तरह एक बहादुर योद्धा थी। इस तथ्य के बावजूद कि उसका प्रशासन मात्र 3 वर्षों के लिए था, इतिहास के पन्नों में उसके कार्य सुरक्षित हो चुके हैं। दिल्ली में Raziya Sultan का मकबरा उन सभी स्थलों में से एक है जो इस बहादुर महिला की स्मृतियों का स्मरण कराते हैं। वो पुरुषों की तरह सुसज्जित होकर खुले दरबार में बैठती थी। वो एक प्रभावशाली शासक थी और उसमें एक शासक के सभी गुण थे। बचपन और किशोर अवस्था में गृहिणी समूह की महिलाओं से रजिया का संपर्क बहुत कम था, इसलिए वो मुस्लिम समुदाय की स्त्रियों के मूल व्यवहार को नहीं सीख पाई। वास्तव में सुल्तान बनने से पूर्व वो अपने पिता के प्रशासन के नियमों की तरफ आकर्षित थी। एक सुल्तान की भांति रजिया ने अंगर खां और राज मुकुट पहना और जब वो एक हाथी पर सवार होकर युद्ध में भाग लेती थी तो रीति रिवाजों के विपरीत वो अपने चेहरे को खुला रखती थी। Raziya Sultan जीवन परिचय। Raziya Sultan गुलाम वंश के शासक शमसुद्दीन इल्तुतमिश की बेटी थी। उनके अंदर एक कुशल प्रशासक का गुण और राजकाज में पहले से रुचि थी। इल्तुतमिश ने अपने मरने से पहले अपनी बेटी Raziya Sultan को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया, क्योंकि इल्तुतमिश को अपने बेटे से ज्यादा अपनी बेटी Raziya Sultan पर भरोसा था। लेकिन इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत के मंत्रियों ने एक महिला को राज्य का उत्तराधिकारी बनाना अपने शान के खिलाफ समझा। इस कारण रजिया के सौतेले भाई रकनुद्दीन फिरोज शाह को दिल्ली की गद्दी पर बिठाया गया। रकनुद्दीन फिरोज हमेशा शराब के नशे में धुत रहने वाला विलासपूर्ण जीवन जीने का आदी था। उन्हें राज्य काज में ज्यादा दिलचस्पी नहीं थी। इस कारण प्रतिदिन जनता में नाराजगी बढ़ने लगी। इधर रजिया को जब गद्दी नहीं मिली तब वो अपने जनता के बीच जाकर अपने पक्ष में माहौल बनाने लगी। रकनुद्दीन फिरोज के शासक के मात्र 6 महीने के अंदर ही जनता उससे नाखुश हो गई।
उनके लचर शासन व्यवस्था को लेकर जनता में विद्रोह का माहौल खड़ा हो गया। अंततः सन 1236 ईस्वी में रुकनुद्दीन फिरोज की हत्या कर दी गई। दिल्ली सल्तनत का ताज। इधर दिल्ली की गद्दी पर बैठने से पहले रजिया ने बहुत ही कुशलता से दिल्ली की जनता को अपने पक्ष में कर लिया था। रुकनुद्दीन फिरोज की हत्या के बाद दिल्ली की गद्दी पर रजिया सुल्तान आसीन हो गई। रजिया सुल्तान पुरुषों की तरह वेश धारण करती और खुले दरबार में राजकाज का नेतृत्व करती। अपने कुशल नेतृत्व क्षमता के कारण माना जा रहा था कि वो दिल्ली सल्तनत की सबसे सफल शासक साबित होंगी, लेकिन कुछ कारणों से वो षड्यंत्र का शिकार हो गई, जिस कारण वो अपने सफल मुकाम पर नहीं पहुंच पाई। रजिया सुल्तान सन 1236 ईस्वी से लेकर 1240 ईस्वी तक दिल्ली के तख्त पर विराजमान रही। इस दौरान उन्होंने विकास के कई काम भी किए। रजिया का असाधारण पिता। इल्तुतमिश का जन्म 1210 में हुआ था और उसकी मृत्यु 1236 में हुई। वो एक सुलझा हुआ व्यक्ति था। अपनी पहली छोटी पुत्री, जिसका जन्म कई बच्चों के बाद हुआ था, के जन्म के स्वागत के लिए भव्य उत्सव के आयोजन के लिए उसने अपने अनुयायियों को तैयार किया। उसको शिक्षित करने में उसने व्यक्तिगत रुचि ली और जब वो मात्र 13 साल की थी, सिर्फ अपने पिता के द्वारा दी गई शिक्षा की वजह से रजिया एक कुशल धनुर्धर और घुड़सवार के रूप में जानी गई और वो अक्सर ही अपने पिता के साथ उसके सैन्य उपक्रमों में जाया करती थी। जब एक बार इल्तुतमिश ग्वालियर के हमले में शामिल था, उसने दिल्ली को रजिया को सौंप दिया था और वापस आने पर वो रजिया के प्रदर्शन से बहुत आश्चर्यचकित था, इसलिए उसने रजिया को अपने उत्तराधिकारी के रूप में चुना। अपनी पुत्री के लिए इल्तुतमिश की अभिव्यक्तियां: मेरी ये छोटी पुत्री कई पुत्रों से श्रेष्ठ है। पिता की मृत्यु के पश्चात इल्तुतमिश के बच्चों में से एक रकनुद्दीन फिरोज राजकाज में सम्मिलित था। वो लगभग 7 महीने से दिल्ली की देखभाल कर रहा था। 1236 में रजिया सुल्तान ने दिल्ली के निवासियों की मदद से अपने भाई को पूर्णतः पराजित कर दिया और शासक बन गई। उस समय जब रजिया सुल्तान ने सिंहासन संभाला, सारी परिस्थितियां पहले की ही तरह हो गई। राज्य के वजीर निजाम उल मुल्क जुनैदी ने वफादारी करने से इनकार कर दिया और उसने कई अन्य लोगों के साथ मिलकर सुल्तान रजिया के खिलाफ कुछ समय के लिए युद्ध की घोषणा कर दी। बाद में तपशी मुइजी ने सुल्तान रजिया की सहायता के लिए दिल्ली की ओर कूच किया। जब तक वो गैंगेस को पार करता, उसका सामना उन नायकों से हुआ जो शहर के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे एवं उसे बंदी बना लिया गया। उसके बाद उसका अस्तित्व समाप्त हो गया।
Razia Sultan के कार्य। एक समझदार शासक होते हुए Raziya Sultan ने अपने अधिकार क्षेत्र में विधि और पूर्ण शांति स्थापित की, जिसमें प्रत्येक व्यक्ति द्वारा स्थापित किए गए नियमों और विनियमों का पालन करता था। उसने राष्ट्र के आधार का विस्तार करने का प्रयास किया, जिसके लिए उसने लेन देन को बढ़ावा दिया, गलियों का निर्माण एवं कुओं की खुदाई इत्यादि का काम करवाया। इसके अतिरिक्त उसने खोज कार्यों के लिए विद्यालयों, संस्थाओं व स्थलों का भी निर्माण करवाया और पुस्तकालय खुलवाए, जिससे शोधकर्ताओं को कुरान और मोहम्मद की नीतियों पर कार्य को बढ़ावा दिया जाए। हिंदुओं ने विज्ञान, विचार, अंतरिक्ष विज्ञान और रचना में वांछित योगदान दिया, जिसे विद्यालयों और कॉलेजों में ध्यान केंद्रित किया गया। यहाँ तक कि उसने शिल्पकारिता और संस्कृति के क्षेत्र में भी योगदान दिया और विद्वानों, चित्रकारों और शिल्पकारों का समर्थन किया। Raziya Sultan की उपलब्धियां। भले ही Raziya Sultan दिल्ली के गद्दी पर 3.5 साल के करीब आसीन रही, लेकिन इतने कम समय के शासनकाल में भी उन्होंने अपने राज्य में कई उल्लेखनीय कार्य किए। उन्होंने बड़ी ही कुशलतापूर्वक अपने राज्य का नेतृत्व करते हुए कानून व्यवस्था को दुरुस्त किया, यातायात को सुगम बनाने के लिए सड़कें बनवाई, पेयजल के लिए जगह जगह कुएं खुदवाए। उसने अपने राज्य में स्कूलों, पुस्तकालयों का निर्माण करवाया। इसके साथ उन्होंने अपने राज्य में कला और संस्कृति को भी बढ़ावा दिया। तभी तो कुछ इतिहासकार मानते हैं कि अगर तुर्क उनका साथ दिया होता और उनसे विद्रोह नहीं करता, तब Raziya Sultan का नाम दिल्ली सल्तनत के सबसे ताकतवर शासक में शुमार होता। क्या रजिया का प्रेमी था याकुत? Raziya Sultan के जीवन परिचय में हम आगे जानेंगे कि क्या सचमुच Raziya Sultan के प्रेमी का नाम याकुत था। कहते हैं कि घुड़सवारी कराने के दौरान Raziya Sultan की नजदीकियां याकुत से बढ़ गई, क्योंकि याकुत रजिया को घुड़सवारी सिखाता था। लेकिन कुछ इतिहासकार याकुत को Raziya Sultan का प्रेमी नहीं बल्कि विश्वास पात्र मानते हैं, जो हमेशा साए की तरह रजिया के साथ रहता था। शक्तिशाली तुर्क लड़ाकों का गुट जो चहालगनी के नाम से जाना जाता था, रजिया से नाराज हो गया क्योंकि रजिया याकुत से प्रेम करती थी। Raziya Sultan के राज्य पतन का कारण। इतिहासकार रजिया के राज्य का इतनी जल्दी पतन होने के पीछे दो मुख्य कारण मानते हैं। पहला, पुरुष सरदारों की मनमानी। इल्तुतमिश के इस फैसले से उसके दरबार के सरदार अप्रसन्न थे। वो एक स्त्री के समक्ष नतमस्तक होना अपना अहंकार के विरुद्ध समझते थे। उन लोगों ने मृतक सुल्तान की इच्छाओं का उल्लंघन करके उसके सबसे बड़े पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज शाह को, जो अपने पिता के जीवन काल में बदायूं तथा कुछ वर्ष बाद लाहौर का शासक रह चुका था, सिंहासन पर बैठा दिया। ये चुनाव दुर्भाग्यपूर्ण था। रुकनुद्दीन शासक के बिल्कुल अयोग्य नहीं था। वो नीच रुचि का था। वो राज्य कार्य की उपेक्षा करता था तथा राज्य के धन का अपव्यवहार करता था। उसकी मां शाह तुर्खां के, जो एक निम्न अद्भव की महत्वाकांक्षा पूर्ण महिला थी, कार्यों से बातें बिगड़ती की जा रही थी। उसने सारी शक्तियों को अपने अधिकार में कर लिया, जबकि उसका पुत्र रकनुद्दीन भोग विलास में ही डूबा रहता था। सारे राज्य में गड़बड़ी फैल गई। बदायूं, मुल्तान, हांसी, लाहौर, अवध एवं बंगाल में केंद्रीय सरकार के अधिकार का तिरस्कार होने लगा। दिल्ली के सरदारों ने, जो राजमाता के अनावश्यक प्रभाव के कारण असंतोष में उबल रहे थे, उसे बंदी बना लिया तथा रजिया को दिल्ली के सिंहासन पर बैठा दिया। रकनुद्दीन फिरोज को, जिसने लाहौरी में शरण ली थी, कारावास में डाल दिया गया, जहां 1266 ईस्वी में 9 नवंबर को उसके जीवन का अंत हो गया। रजिया सुल्तान की मौत। कुछ विद्वानों के अनुसार बहराम से लड़ाई तथा रजिया सुल्तान की मृत्यु के मध्यम एक महीने का अंतर था। इतिहासकार इस एक महीने को भूल वश उल्लेख नहीं कर पाए। फलस्वरूप लड़ाई के ठीक बाद उसकी मृत्यु समझ ली गई है। जबकि कुछ इतिहासकारों का कहना है कि अल्तुनिया के साथ लड़ाई में हारने के बाद याकूत और रजिया सुल्तान राजपुताना की तरफ भाग गए, लेकिन रजिया और उनके साथी याकूत को राजस्थान के टोंक में घेर लिया गया, जहां उनकी मृत्यु हो गई। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इतिहास के पन्नों से जुड़े इन वाकयाओं को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को लाइक शेयर भी करें।